नमस्कार, स्वागत करती हूं मैं आप सबका अपने इस प्रोग्राम सी रामसरी द्मारस के बालकार्ट पार्ट में आप सब लोग कैसे हैं उमेद करती हूं आप सब लोग अच्छे होंगे तो कल तक हमने जाना था कि आप सभी को बताएं ये काज ये अच्छे काज के लिए ये कारे में अच्छे काज के लिए हूँ तो आप लोग सब्सक्राइब भी करवा रहे होंगे या लाइक शेर भी कर रहे होंगे और करवा में जाना था श्री रगनाद जी को जगत का पिता विचार का नेत्र भर कर उनकी छबी देख लो संदा सुख देने वाले और समस्त गुनों की राशी यह दोनों भाई शिव जी के हिदे में बसने वाले हैं मिलिक जल को देखकर दोड़कर क्यों अजय समीब आये हुए अमरित के शमुद्र को छोड़कर तुम जानकी को पतनी के रूप में पाने की दुराशा रूप मित्या मिलिक जल को देखकर दोड़कर क्यों मरते हो यह कमेंड किया है लोगों ने फिर जिसको जो अच्छा लगे वही करो हमने तो चंद्र जी के दर्शन करके आज जनम देने का फल्क पाद लिया दूसरे राजा लोग यह खाते हैं ऐसा क्या कर अच्छे राजा प्रेम मगन होकर राम जी का अन्पम रूम देखने लगे मनुष्य की तो बात ही क्या देवता लोग भी अकाज से विमान पर चड़े वे दर्शन कर रहे हैं और सुन्दर गान करते वे फूल बर्सा रहे हैं तो अब यहां से आज का बाट चुरू होता है जान की सुअबसरू सिये तब पठाई जनक बोलाई चतुर सकी सुन्दर सकल सादर चली लवाई तब सुअबसर बात जान कर जान की जीने सिता जी को बुला वेजा सब चतुर असुन्दर सकी आदर पूर्वक उने लेवाली चली सिये सोभा नहीं जाई बखानी जग दंबी का रूप गुन बखानी उपमा सकल मोही लगु जान लागी प्रक्रतिक नारी अंग अनुरागी रूप गुनों की खान जग जननी जान की जी कि शोभा का बढ़न नहीं की हो सकता उनके लिए मुझे सब उपमाय तुछ लगती हैं क्योंकि वे लौकिक इस्त्रियों के अंगों से अनुराग रखने वाली हैं अधाद इसका मतलब है कि वे जगत की इस्त्रियों के अंगों को दी जाती है काव्या की उपमाएं सब चित्रा नुगत त्री गुनात माइक जगत से ली गई हैं उन्हें भगवान की स्वरूपा शक्ति श्री जानकी जी के अप्राकृत चिन्वें अंगों के लिए प्युक्त करना उनका अपमान करना और अपने को उपहाजपत बनाना है सिए बर्निये तेई उपमा देई कुकवी कहाई अजसु को लेई जों पटतरिय तिये संसिया जग असी जुवती कहां कमनिया सिए जी के वर्णन में उन्हीं अपमाओं का देखर कौन कुकवी कहलाए और अप्यश्का भागी बने अथा सिए जी के लिए उन अपमाओं का प्रियोक करना को सुकवी के बगसे चुक्त होना और अप्रिती मोल लेना है कोई भी सुकवी ऐसी नदानी एवं अनुचित कारें नहीं करेगा यदि किसी इस्त्री के साथ सीता जी की तुलना की जाए तो जगत में ऐसी सुन्दर यूटी है ही कहां जिसकी उपमाओं को दी जाए गिरा मुखर तन अरद भवानी रती अती दुखित अतनू पति जानी विश्व वार्वनी बंदू प्रियज यही कई रमासम किमी वजही प्रिती की इस्त्रीयों की तो बात ही क्या देवताओं की इस्त्रीयों को भी यदि देखा जाए तो हमारी अप्यक्षा कहीं अधिक दिवे और सुन्दर है तो उसमें सरस्वती तो बहुत बोलने वाली है पार्वती अर्धांगनी है अर्धात अर्ध नारीश्वर के रूप में उनका आदा ही अंग इस्त्री का है शेश आदा अंग पुरुष्टिप जी का है काम देखी की इस्त्री रती पती को बिना शरीर का जानकर बहुत दुखी रहती है और जिनके विश और मद्द जैसे प्रिये भाई है उन लक्षमी के समान तो जानकी जी को कहा ही कैसे जाए जोंचवी सुधा पयो निदी होई परम रूप में कच्चबू सोई सोवा रजू मंदरू सिंगारू मत्य पानी पंकज निज पारू मारू जिन लक्षमी जी की बात उपर कही गई है वे निकली थी खारे समुदर से जिसको मत्ने के लिए भगवान ने अती करकश पीठ वाले कच्चब का रूप धरन किया रसी बनाई गई महान विश्दर वासुकी नाग की मतानी का कारे किया अतीशे कठोर मंदरा जल परवतने और उसे मता सारे देवताओं और द्यत्यों ने मिलकर जिन लक्ष्मी को अतीशे शोभा की खान और अनबम सुन्दरी कहते हैं उनको प्रगट करने में हित्तू बने ये सब असुन्दर एवं सुभावी की कठोर उपकरन ऐसे उपकरनों से प्रगट हुई लक्ष्मी श्री जानकी जी की समता को कैसे पा सकती है हाँ इसके विप्रीत यदि छवी रूपी अम्रित का समुद्र ही परम रूप में कच्छब हो शुवारूबी रसी हो श्रिंगार परवत हो और स्वयम काम देव अपने को कर कमल से मत है एही विदी उपजय लक्षी जब सुन्दर्ता सुगमूल तद्वी सकोच समेंत कभी कहेंए स्रियसम तूल इस रवार जो सुन्दर्ता और सुख की मूल लक्षिमी उत्पन हो तो भी कभी लोग उससे संकोच के साथ सीता जी के समान कहेंगे जिस सुन्दर्ता के समुद्र को कम देव मत हेगा वैं सुन्दर्ता ही प्रकर्ट लौकस्त प्रगट की हुई लक्ष्मी भी उप्युक्त लक्ष्मी की अभेक्षा कहीं अधिक सुंदर और दिवय होने पर भी होगी प्राकृत ही अतहा उसके साथ भी जानकी जी की तुलना करना कभी के लिए बड़े संकोच की बात होगी जिस सुन्दर्ता से जानकी जी का दिवयाती दिव्य परमदिव्य विग्रे बना है वह सुन्दर्ता अप्यक्त सुन्दर्ता से भिन अप्रकेत है वस्तुता लक्ष्मी जी का अप्रतिक रूप भी यही है वह कामदेव के मतने में नहीं आ सकती और वह जानकी जी का सरूप ही है अतह उनसे भिन नहीं और उपमा दी जाती है भिन वस्तु के साथ इसके अतिरिक्त जानकी भी प्रकट हुई है स्वयम अपनी महिमा से उन्हें प्रकट करने के लिए किसी भिन उपकरण की अभिक्षन नहीं है अर्था शक्ती शक्तिमान से अभिन अजित दत्व हैं अतह अनुप में हैं यही गूड दाशनिक तत्व भक्त शिरोमनी कवी ने इस अभूतोप मलांकर के द्वारा बड़ी सुन्दरता से व्यक्त किया है सही में सच बिल्कुल यह बहुत सुन्दर सुन्दर वर्णन है शीता जी का लक्षमी जी से कंपेर करने का हाला कि लक्षमी जी से नहीं किया जा सकता इसमें कभी बताते हैं तो अभी मैं आपको जिस मंदर के लिए मैं यह रामेंट का पार्ट कर रही हूं उसका मैं आपको वीडियो दिखाती हूं वह बहुत पराणा मंदिर है कुल देवी का तो उसी के लिए यह काई हो रहा है तो आपने देखा वह मंदिर वह कुल देवी का मंदिर है बहुत सा लोग बराना मंदिर है साथ साथ बराना और अभी तक वह बन नहीं पाया है तो उसी को मैं लेकर करके मैं सोच रहे हूं कि वह बन जाए और सबस्क्राइब करेंगे उसका और अपने परिवारों को भी कहेंगे सबस्क्राइब करने के लिए कि लोग देख रहे हैं पर आप लोग देख रहे हैं करें तो सब्सक्राइब कीजिए इतना तो मेरा बंता है कि अब आप कर रही है तो आप लाइक करें और शेयर करें वह करें इतना तो आप कर सकते हैं सुपक्र परыеदों, चली संग ले सकी सियानि reasonable गावतगीत मनोहर वानी शुल नवल तनु संदर सारी जगत जन्ली अतुलित 6 हाज स्याने सक्यां सीता जी को साथ लेकर मनुहर वाने से गीत गाती हुई चली सीता जी के नवर शरीर पर सुन्दर साड़ी सुचोबित है जग जन्नी की महांच भी अतुल निये है तो यहां से स्वयंबर की प्रक्रिया आरंब होती है और और अब लोगों को बताना चाहती हुई विवोर्स को अपने बताना चाहती हुँ कि मैं ये पार्ट रामसरी दुमानस का नहीं सुभा आता रहेगा रोज कभी-कभी लेट हो जाता है पर मैं सुभे कोशिश करती हूँ नौवे तक इसको डानने की नौवे तक आता रहेग अर आरग्लर करने की कोशिश करें हुए अर आप लोगों मिलता रहेता अब गराराम से दिखते नहीं के बूज़ा के समयटाथ और अागे भी एह होर्षित कोई और दूसरा पार्ट करने की कोश़िश करूं जब यह रामसरी का पार्ट पत्मँझा तो कोशिशे मेरी जाए आपको सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए इतना ही साथ चांते हूं भूशन सकल सुदेश सुहाएं अंग अंग रची सखेने बनाएं रंग भूमी जो पगुधारी देखी रूप मोहें नर नारी सब आभूशन अपनी अपनी जगह पर सुषोवित हैं ज सभी मोहित हो गए हर्शी सुने दुधंबी बजाई बर्शी प्रशून अप्छरा गाई पानी सरोज सो जैमाला अब चट चिते सकल भूगाला देवताव ने हर्शी तोकर नगाडे बजाए और पुश्व बर्सा कर अफसराएं गाने लगी सीता जी के करकमलों में जैमाला शुशोबित है सब राजा चकित होकर अचानक उनकी और देखने लगे सीता जी चकित चित से शीराम जी को देखने लगी तब सब राजा लोग मोह के वश में हो गए सीता जी ने मुनी के बाद बैठे वे दोनों भाईयों को देखा तब उनके नेत्र अपना खजानक पाका लल्चा कर वहीं जा लगे गुर्जन लाज समाजू बढ़ देखी सिय सकुचानी लागी विलोचन सकिने तन रगवी रही और आने परन्तु गुरु जनों की लाज से तब बहुत बड़े समाज को देखकर सिता जी सकुचा गई वे स्री राम चंदर जी को हिदय में लाका सकियों की और देखने लगे राम रूप अरुसिये छवी देखे नर नारी परिहनी निमेशे सोचही सकल कहत सकुचाही विदी सलिविने करही मन माही शी राम चंदर जी का रूप और सिता जी की छवी देखकर इस्त्री वुर्ष में पलक मारना छोड़ दिया सब एक टक मतलब उन्ही की तरफ देखने लगे सभी अपने मन में सोचते हैं पर कहते सकुचाते हैं मनी मन वे विधाता से विविने करते हैं हरु विधी बेगी जनक जड़ताई मती हमारी अस्देगी सुहाई बिनु विचार पनु तजी नर नाहू सिये राम कर करे विवावू हे विधाता जनक की मूर्ता को शिग्र हर लीजिए और हमारी ही ऐसी सुन्दर वुद्धी उन्हें दीजिए कि जिससे बिना ही विचार किये राजा अपना प्रण छोड़कर सीता जी का विवार राम जी से कर दें जगु भल कहें ही भाव सब काहू हटकीने आंतहू उर्दाहू यही लारसा मगन सब लोगू बरू सावरो जान की जो हूँ संसार उन्हें भला कहेगा क्योंकि यह बाद सब किसी को अच्छी लगती है हट करने से अंत में भी फिर्दाह जलेगा सब लोग इसी लारसा में मगन हो रहे हैं कि जान की जी के योग वर तो यह सामला ही है तब बंदी जनक बुलाए विर्दावली कहत चली आए कह निर्बू जाई कह हूँ पन मोरा चले भाट ही हरशू ना थोरा तब राजा जनक जी ने बंदी जनों को बुलाया वे विर्दावली गाते हुए चले आए राजने का जाकर मेरा प्रण सब से कहो भाट चले उनके हिजय में कम आनंद ना था बोले बंदी बचन बर सुनहू सकल महिपाल पन विदेह कर कैंही हम बुजा उठाई विसाथ भाटों ने श्रिष्ट वचन कहा है प्रित्वी की पालन करने वाले सब राजागन सुनिये हम अपनी विशा भुजाल उठाकर विशाल भुजा उठाकर जनक जी का प्रण कहते हैं तो आज का वाल यहीं तक रखते हूं तो कल फिर मिलेंगे एक नए पाल में तब तक आप मेरा चैनल सबस्क्राइब किजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अपने बज़वार मित्रणों को भी सब्साइब करने के लिए किए कहिए तो कल फिर मिरते हैं एक नए बार्ट में तक तक खुश रही है नमस्कार